आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने फोन में प्ले श्टोर से कोई एप डाउनलोड कर रहे हैं तो डाउनलोड करने पर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर आपको show होता है pending verified by play protect तो इसे कैसे ठीक करें आईए जान लेते हैं तो इसके लिए यहाँ पर cancel पर click करें cancel पर click करके back आईए और फिर से back आईए और back आने के बाद अब जब आप play store open करते हैं उसके बाद उपर right side में यह जो आपके gmail ID का profile photo आता है इस पर आप click करें या फिर यह जो गोल सा icon आ रहा है इस पर आप click करें इस पर click करने के बाद आएगा manage apps and device इस पर click करें और इस पर click करने के बाद उपर आएगा manage इस पर आप click करें उसके बाद चेक करें अगर यहाँ पर कोई app download या फिर update हो रहा है तो इस तरीके से इसके सामने cancel पर click करें या इनकी cross पर click करें और इसे cancel करें तो चेक करें इस तरीके से background में app download होता रहता है इसलिए जो app आप download कर रहे हैं उसमें pending आपको show होता है तो यहाँ से अगर download या फिर update हो रहा है तो cancel पर click करें और cancel करें उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ सकते हैं अगर फिर भी problem ठीक नहीं होती है तो अब अपने phone की settings open करें और settings open करके नीचे आईए नीचे आकर आएगा apps इस पर click करें उसके बाद उपर manage apps आएगा इस पर click करें आपके phone के यहाँ पर सारे app आ चुके हैं उसके बाद नीचे आईए नीचे आकर आएगा Google Play Store इस तरीके से तो यहाँ पर अब Google Play Store पर आप click करें और click करके देख सकते हैं ऐसा page आपके सामने आएगा अब नीचे force stop आएगा इस पर click करें ओके पर click करें ऊपर आएगा storage इस पर click करें या फिर storage usage के नाम से आपके phone में हो सकता है तो इस पर click करके नीचे clear data पर click करिए clear all data पर click करिए यहाँ पर आवके पर click करिए इसका data clear करने के बाद अब यहाँ से आप बहार आ सकते हैं अब अपने phone को एक बार बंद करके चालू करिए यानि कि restart करिए और phone को restart करने के बाद अपने phone में play store open करिए open करने के बाद अब check करिए pending verified by play protect problem अब आपको नहीं आएगी तो हम यहाँ पर check कर लेते हैं तो जैसे कि यह हमने install पे click किया और अब देख सकते हैं हमारा app डाउनलोड हो रहा है तो इस तरीके से आप pending verified by play protect problem ठीक करें वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें